रायसेन जिले के उदयपुरा में मूंग की खरीदी को लेकर किसानों ने प्रदर्शन कर कलेक्टर के नाम तहसीलदार को ज्ञापन सौंपा है। किसानों की मूंग की फसल को समर्थन मूल्य खरीदी केंद्रों पर रिजेक्ट किया जा रहा है, जबकि किसानों के द्वारा मूंग की डूबी फसल से मूंग को तैयार किया गया है। खाद्य विभाग के द्वारा जांच कर मूंग को खरीदा जा रहा है। किसानों ने तहसील परिसर में धरना प्रदर्शन कर दिया। बता दें कि कोरोना काल के बाद किसानों की मूंग की फसल पानी में डूब गई थी। वहीं अभी भी सैकड़ों एकड़ मूंग की फसल पानी में डूबी हुई है। किसानों ने मेहनत करके मूंग की फसल को पानी से निकाल कर तैयार किया है, लेकिन नान विभाग के द्वारा मूंग की फसल को खरीदी केंद्रों पर रिजेक्ट किया जा रहा है। वहीं गुस्साए किसानों के द्वारा तहसील उदयपुरा में प्रदर्शन कर कलेक्टर के नाम तहसीलदार को ज्ञापन दिया है।
किसान ने ज्ञापन दिया है, जो मूंग खरीदी हो रही है, सरकारी खरीद है, इसको मतलब नंबर एक ही मतलब पास भी नहीं कर रहा, नंबर एक की भी नहीं कर रहा है। अभी तक कितनी बोरी, सात बोरी तोली है अभी तक, बताइए। पच्चीस तारीख से तोल चालू है अभी तक। अब ये क्या है, बरसात को मौसम है, थोड़ी बहुत नमी तो चलेगी, बीस परसेंट तक नमी चलेगी।
है।
बारिश की फसल है जो सब मालूम है। और ना ना फिर क्या हुआ था यहाँ पर है मालूम नहीं।
पानी गिरने से उसका तना चल लेकिन सड़ी नहीं।
हरी माने मूंग, लाल माने राहत तुली थी, उस दिन क्या था, ये हो जाएगा तो ये अच्छा नहीं लगेगा। हम तो अब ज्ञापन दे रहे हैं, पर होना यही है।
किसानों को इसी हम परेशानी है, उसकी मूंग नहीं बिक रही, फर्स्ट समस्या। दूसरी समस्या है लाइट गवर्नमेंट दस घंटा दे रही है, लेकिन उदयपुरा फीडर चार घंटा छः घंटा चला रहा है। तीसरी समस्या ये है कि मंडी में है, मंडियों में किसान का माल नीचे पड़ा हुआ है, व्यापारी को माल ऊपर पड़ा है, सेट पे पड़ा है। ये एक बहुत बड़ी समस्या है। और ती चौथी समस्या ये है कि पैसा नहीं दे रहे। अदर मंडियों में, पिपरिया मंडी में, सारी मंडियों में पैसा मिल रहा है किसान को, यहाँ एक रुपया भी नहीं दे रहे।
सर ये परेशानी आ रही कि सरकार जो मूंग खरीद रही है उसमें जो परसेंटेज का कहना चाहिए मानक बनाया है, तो वो मानक वो मशीन है कभी वो दस परसेंट बता देती उसी मूंग को, कभी उसी मूंग को बता देती उसमें पंद्रह परसेंट की नमी है, कभी पचास परसेंट तक बता आज हमने देखा है। और बारह दिन में हम एक वेयर हाउस गए थे आज, तो वहाँ बारह दिन मात्र सात कट्टियाँ तोली गई हैं आज तक, मात्र साढ़े तीन कुंटल। तो क्या भाई साहब आपको मालूम है, आप समय बारिश थोड़े पहले आ गई साल, तो लगभग दो तीन हज़ार एकड़ से ज़्यादा किसानों की एक मूंग खराब हो चुकी है। और जैसे तैसे कर के मेहनत मजदूरी करके किसान ने जो बाहर मुश्किल से निकाल ली थ्रेसर में, तो सर उसको बेचने जब जाते हैं तो गवर्नमेंट मना कर देती है, उनने जो सर्वेयर बिठा रहे हैं। एक तरफ सरकार हमसे कहती है कि हम किसान का एक एक दाना खरीदेंगे, दूसरी तरफ अधिकारियों से कह देती है किसान का एक दाना भी नहीं खरीदेंगे। तो ये सरकार दो मुही बात चल रही है, चाहे जो भारत सरकार हो या मध्य प्रदेश शासन हो।
रायसेन से कलीम खान की रिपोर्ट।